एक्ट्रिस रिया चकरवर्थी को सुशान सिंग राजपूत की याद सता रही है रिया ने अब अपने वाट्सेप प्रोफाइल फोटो में सुशान के साथ की एक तस्वीर लगाई है फोटो में सुशान सिंग को रिया के साथ मुस्कुराते और अच्छे मूड में देखा जा सकता है 14 जून को मुंबई स्थित घर पर सुशान सिंग राजपूत ने फासी लगा कर खुदखुशी कर ली थी इस दुखत घटना को आज पूरा एक महीना हो गया है सुशान सिंग राजपूत की मौत के बाद रिया चकरवर्ती सोशल मीडिया से दूर हो गई है और उनके सोशल मीडिया अकाउंट्स पर आखरी पोस्ट 14 जून को किया गया था सुशान सिंग राजपूत आत्महत्या मामले में मुंबई पुलिस जाच कर रही है पुलिस मामले में रिया चकरवर्ती के साथ साथ लगभग 35 लोगों से पूचताच कर चुकी है रिया चकरवर्ती से करीब 11 घंटे तक चली पूचताच में कई बाते सामने आई थी रिपोर्टेटली सुशान सिंग राजपूत के साथ रिया का रिष्टा पिछले एक साल से था पुलिस सूत्रों के मुताबिक दोनों साल के आखिर में शादी करने वाले थी अपनी मौत से पहले सुशान सिंग ने रिया को कॉल किया था मगर उसका कोई जवाब नहीं मिला सुशान सिंग के अचानक उठाए घातक कदम से बॉलिवुड में नेपोडिजम पर बहस जोरो शोरो से हो रही है वही सुशान के फैंस CBI जाच के मांग कर रही है रिया को भी सोशल मीडिया पर खुब ट्रोल किया जा रहा है फिल्मेकर महेश भट के साथ उनकी कुछ पुराने तस्वीरों के लिए जो की काफी टाइम से चर्चा में है नेगेटिव कॉमेंट से दूर रहने के लिए रिया ने इंस्टेग्राम पर अपने अकाउंट का कॉमें सेक्शन डिजेबल कर दिया है और अब इतने टाइम बाद रिया फिर से सुर्खियों में है इस वाटसेप प्रोफाइल फोटो के कारण सुशान के जाने के बाद से ही आम जंता के निशाने पर रिया है उन पर तरह तरह के इलजाम लग रहे है यहां तकी सुशान की कमपनीज में बोर्ड आफ डिरेक्टर्स के तौर पर रिया और उनके भाई के नाम के आने पर रिपोर्टिडली पुलिस ने उनसे पूछताज भी की है आपके क्या रियाक्शन्स है इस निउस पर पोस्ट करिए अपने कमेंज